तो देखिए ये फमील भाई से मेरे सूट सिलकर आ गए हैं जो कि बहुत दिन से उनके पास पड़े हुए थे। अगर मुझे कोई अर्जेंसी नहीं होती है और कोई ओकेशन नहीं होता है तो मुझे नहीं चाहिए होते, फिर चाहे कई महीने तक उनके पास पड़े रहे। और अगर मुझे अर्जेंसी होती है, कोई ओकेशन होता है, तो फिर तो वो एक ही दिन में सिलकर दे देते हैं। भाई वाह भाई वाह, हमारी मैडम अब एक्टिव हो गई हैं और व्लॉग लेकर आ गई। Hi friends, welcome back to Shabnam Gahlot reviews. Video पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो subscribe जरूर कीजिएगा। और आजकल हम लाइव आ रहे हैं दिन में एक बार हर रोज़ सात बजे, तो प्लीज़ लाइव में ज़रूर ज्वाइंट हुआ करें और अपने पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ ज़रूर शेयर किया करें पैनल पर आकर। तो चलिए रिव्यू शुरू करते हैं। जो मैडम अपना व्लॉग लेकर आई हैं, जिसमें वैसे तो हमें कुछ खास नज़र आ नहीं रहा, लेकिन जो भी नज़र आ रहा है चलिए बात करते हैं उस पर। जैसा सूट दिखा रही हैं सिल कर आया सेम डिक्टो वैसे सूट तो पहनकर बैठी हैं। उसका जो दुपट्टा था ना एग्जैक्टली वो ऐसे ही लग रहा था जो सूट वो दिखा रही है कि उसका दुपट्टा इन्होंने ओढ़ लिया है। मतलब कुछ तो डिफरेंट रखो ना, अगर नया सूट बना रहे हैं, मतलब कहने का यह है कि सिर्फ क्वांटिटी बढ़ानी है इसलिए सूट बना रहे हैं, चाहे वो सेम ही हो जाए एक जैसे हो जाए। और पैटर्न के नाम पे क्या रह गया है, सिर्फ अनारकली, ढीला सा झोला सा, और बस उसमें जो है डीप गला बनवा लेती हैं, जिस डीप गले की वजह से लोगों ने कितना क्रिटिसाइज़ किया था जब ये झलक के सेट पर गई थी। और वो जो वाइट कलर की जो ड्रेस इन्होंने पट्टी पट्टी वाली बनाई थी और उसका इतना डीप नेक था, और लोगों ने वहाँ पे जो है भर भर के कमेंट किए थे कि वैसे तो जन जिस्म की नुमाइश के लिए ऊपर इतना लेक्चर सुनाती हैं और अब ये क्या है, ऊपर से वो इतना हेल्दी लग रही थी, बैक वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा हेल्दी दिखाई दे रहा था इनका, लेकिन बहुत ज़्यादा डीप नेक था। उसमें डोरी लगवा लेती हैं और ये फुल बाजू की उसमें बनवा लेती हैं और हो गई इनकी ड्रेस। उसमें डिज़ाइनिंग नाम की कोई चीज़ होती नहीं है, सो उसमें क्या ही नया हो जाता है। कहने का मतलब ये है पटियाला बनवाएं, पैंट ट्राउज़र बनवाएं, लॉन्ग शर्ट बनवाएं, कुछ डिफरेंट बनवाएं ना, कुछ गलों के डिज़ाइन अच्छे से बनवाएं तो, तो कुछ समझ में आए। एक ही टाइप का पैटर्न पहनते पहनते आप बोर नहीं होती हैं और समझ में नहीं आता दोनों ननद भाभी का क्या ड्रेसिंग सेंस है कि वो झोला ही लगता है, कितना भी अच्छा कपड़ा हो, कितना भी अच्छा डिज़ाइन किया हो, वो झोला ही लगता है। जैसे कि अभी आपने डब्बा का व्लॉग में देखा था ना, वो हरा सा जो मेहंदी के लिए इन्होंने बनवाया है, उसमें भी उसको भी इसी तरह से शरारा सा बनवा के नीचे से वो भी झोला ही बनवाया है। अनारकली के अलावा इनको कुछ दिखता ही नहीं है। या तो ये कह लो कि भाई अब इनके बॉडी पोस्चर ऐसे हो गए हैं कि इनको ये लगता है कि जितना हो सके हम लूज़ पहने, ऐसे जैसे कि वो लड़की टीज़ा है ना, जैसे कि वो ये सोचती है कि मेरे को जो है ना लूज़ मैं पहनूँ तो उसमें मुझे कंफर्टेबल रहेगा, मेरी जो बॉडी है वो उसकी शेप ऐसी नहीं दिखाई देगी, तो उससे मुझे जो है ना बुरा नहीं लगेगा। यही सोचकर ये लोग भी यही करती हैं। और ये व्लॉग क्यों बनाया जा रहा है पता है? क्योंकि इनको कहीं से ज्वेलरी आई है तो वो दिखा रही है कि नहीं इसके साथ मैं सिल्वर पहनूंगी। और आपने एक रील देखी होगी इनकी जो इन्होंने अलग-अलग तरीके के जो वो कलेक्शन पहनकर दिखा रही थी, जबकि इस टाइप की ज्वेलरी ऑलरेडी भर के इनके पास भरी हुई है। जब ये अपना कलेक्शन खोलती हैं ना तो उसमें से निकाल के कभी नोज़ पिन पहन लेती हैं, कभी इयरिंग पहन लेती हैं, कभी कंगन पहन लेती हैं, कभी रिंग पहन लेती हैं। तो मतलब कहने का ये है इस तरह की सिल्वर ज्वेलरी से भरा हुआ है इनका ये अंबार, लेकिन उसके बावजूद भी इसी टाइप की आई है क्योंकि उन्होंने लोगों को लगा शायद कि इसी लायक उनको पसंद है, तो चलो भाई ये प्रमोशन उनसे कराया जाए। तो चलो जी मैडम जो आलस जोन में से निकल गई हैं और आ गई हैं अपना व्लॉग लेके। तो वो जो सूट हैं चलो भाई लगे हाथ तो वो सूट भी दिखवा देते जो भी हमने बनाए हैं, तो चलो भाई उनका भी हो जाएगा।
कि चलो वो दिखा के और फिर ऊपर से उनके साथ मैचिंग का पहन लेंगे, लेकिन दिखाया कुछ नहीं और उसका सिर्फ रील बनाया और अपलोड कर दिया, लेकिन व्लॉग में क्या दिखाया कुछ भी नहीं। मेकअप कर दिया है और कह रही है कि मुझे पता है कि मैं मेकअप कर रही हूँ, अगर वो बीच में उठ जाएगा तो मुझे कर, भाई बच्चे अगर एक बार सोते हैं तो मेरे ख्याल से तो तीन, दो तीन घंटे तो आराम से सोती हैं, और इनको इतना टाइम लगता है मेकअप करने में कि दो तीन घंटे बस सब मेकअप ही करती रहेंगी। और वही हुआ भी एग्जैक्टली। और फिर कहती हैं कि लो बस मेकअप डन हुआ ही था और ये जनाब उठ गए, मतलब छोटे जनाब। और मुझे तो ना उस बेबी का क्यूट सा फेस देख के ना इतना अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन ये भी लगता है थोड़ा थोड़ा सा सम टाइम पे कि क्या सोचता होगा ये बच्चा कि मेरी मम्मी और पापा कभी भी बिना कैमरे के मेरे सामने आते होंगे क्या। मतलब वो लिटरली जो है ना, लिटरली कैमरे में देखता है, मतलब उसको बचपन से, या बचपन क्या बचपन ही है उसका, लेकिन वो डे वन से उसको ऐसी आदत डाली है जब से फेस रिवील हुआ है कि कैमरे के बिना वो करते नहीं हैं। और आप देख रहे होंगे ना शुरुआत से ही वो बच्चा बिल्कुल फोकस जो होता है उसका फ़ोन पर होता है, फोकस जो होता है वो कैमरे में होता है, इसलिए उसका जो आई कांटेक्ट है ना वो कैमरे के साथ बहुत अच्छी तरीके से होता है। तो कहने का मतलब ये कि क-, कुछ तो सोचता ही रहता होगा ना कि कैसे मम्मी पापा हैं ये, क्या कैमरे के बिना भी कभी मुझे लाड दुलार कर सकते हैं क्या। उठ गए आप, अम्मी को आपने फ़ोटो शूट नहीं करने दिया। अगर आप अम्मी हैं तो वो अब्बू क्यों नहीं है, वो पापा क्यों हैं, वो डैडी क्यों हैं, वो भी तो अब्बू होने चाहिए ना। क्योंकि देखिए आप अम्मी हैं तो हमारे इस्लाम में अब्बू ही कहलाना आया है, तो अब्बू कहलवाइए ना प्लीज़, उसको भी फॉलो कीजिए। अरे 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 मेकअप तो हुआ ही नहीं था, लो हमने तो गलत ही समझ लिया था कि मेकअप डन हो गया था, मेकअप डन नहीं हुआ था, मेकअप बाकी था। मतलब जितनी देर बच्चा सोया इनसे मेकअप नहीं हुआ, और मेकअप में हमने कुछ दिख भी नहीं रहा। ऐसे क्या वॉल पुट्टी लगाई जा रही थी क्या, <laughs> या, या वो टी प्लास्टर किया जा रहा था कि वो भरते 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 इतना टाइम लग गया कि वो पूरा ही नहीं हो पाया। अरे हाँ, वॉल पुट्टी से याद आया, वॉल पुट्टी लगाने का तो हक सिर्फ इनकी ननद को है, डब्बा मैडम को है। ये फिर भी कम से कम बेटर मेकअप करती हैं। और वो भाई वो किससे मेकअप करवाती हैं, कैसे कोलैब करती हैं पता नहीं, जितनी बार भी उन्होंने इस तरह से मेकअप करवाया ना, पचका ही करवाया है। सब ने यही कहा वॉल पुट्टी जो है वो पेंट करवा दिया है, बिल्कुल ऐसे कर दिया, ऊपर से पता नहीं कैसा फ़िल्टर भी शायद वो यूज़ करती हैं कि वो नैन नक्शा बिल्कुल गायब ही हो जाता है। और लिटरली कई लोगों ने तो इतने अच्छे अच्छे से मीम्स बनाए हुए हैं <laughs> उनके मेकअप को देखकर। जो नन होती है ना, जो उनकी एक हॉरर मूवी थी, बॉलीवुड हॉरर मूवी, उनके साथ कंपेयर कर करके। और अब देखो छः महीने से प्लस, यानी कि साढ़े छः महीने का, अब सात महीने का हो जाएगा वो बच्चा। लेकिन कहने का मतलब ये है कि इनको इतनी सेंस नहीं है कि बच्चे के, बच्चे को कहाँ रखना चाहिए, कहाँ लेटाना चाहिए, कहाँ बिठाना चाहिए। जैसे ही वो मैट बिछाकर खेल रही हैं एक बालकोनी में या लॉबी जो भी एरिया है, वहाँ अगर आप देखेंगे तो इनके घर में बालकोनी में एक ट्रेडमिल खड़ा हुआ है। अगर वो बच्चा लुढ़क के अल्टा पल्टा लेके उसके सर में लग जाए, हम एक स्क्रीनशॉट लगा रहे हैं, प्लीज़ स्क्रीन पर देखिए, अगर उसको लग जाए तो ऐसी लापरवाह माँ है। और वहीं आप देखेंगे ना तो ट्रेडमिल खड़ा हुआ है और ट्रेडमिल के बराबर में जूते भी पड़े हुए हैं, रनिंग शूज़। तो कहने का मतलब है कि मैडम के पास तो ट्रेडमिल नहीं था, इसका मतलब उन्होंने ट्रेडमिल अभी रिसेंटली ख़रीदा है।
और क्योंकि वो तो डब्बा के रूम पर जाती थी ऊपर ट्रेडमिल चलाने के लिए, तो ना ही वो मेंशन किया है ना ही बताया हुआ है। और वहीं जूते हुए रखे हुए हैं पहने हुए, और वहीं जहाँ बच्चा लेटा है थोड़े ही डिस्टेंस से ट्रेडमिल भी है। तो ये लापरवाही नहीं है तो क्या है, क्योंकि इस एज के बच्चे जब ज़मीन पर आपने लिटा रखा है तो वो बहुत अच्छी तरीके से अल्टे पलटे लेते हैं, और खुदा ना खास्ता अगर वो अल्टा पलटा लेकर उसके सर पर लग जाए वो लोहे का जो ट्रेडमिल का जो पैर है, तो वो ये कोई अच्छी बात है? इतनी भी लापरवाही किस काम की। और बच्चा फिर से सो गया है तो बहुत ही धीरे धीरे से बोलेंगी, अरे भाई आपका फाइव बी एच के का सेट है तो कहीं दूसरे कमरे में चले जाओ, कहीं और डिस्टेंस से चले जाओ जहां आप प्रॉपर तरीके से बोल सके, सामने वाला सुन सके और बच्चे को डिस्टर्ब भी ना हो। लेकिन वहीं फुसफुसा के बोलेंगी, और जाना भी नहीं है और दिखाना भी है और शूट भी करना है और डिस्टर्ब भी नहीं करना है बच्चे को। वाह भाई वाह, माँ हो तो ऐसी। कर्ल्स हो गए हैं और मैं ये वाली इयररिंग पहन लूँगी। और दुपट्टा कौन सा मैच कर लिया मैडम, ये कहाँ से मैचिंग का दुपट्टा है, या किसी का किसी का ईंट किसी का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा, बस कुछ भी कर लेती हैं किसी भी हिसाब से एंगल से। ठीक है, आपने इस ड्रेस के साथ, क्योंकि ये ग्रे कलर है, उसके साथ आपने ये जो है इस तरह की कलर की जो ज्वेलरी है वो आपने चला ली, लेकिन दुपट्टा दुपट्टा कहाँ से मैच हो रहा है। और उसके बाद मैडम ने कुकिंग क्लास जो खोली है, तीन गड्डी पालक और थ्री के जी मटन। अब ये बताओ, इतने सारे घर में लोग हैं, इतने सारे लोग हैं कि उसमें थ्री के जी मटन लग जाएगा और तीन चार गड्डी पालक की लग जाएंगी, इतना कौन खाएगा भाई। जनाब जो है वो तो ज़्यादातर आपका शूटिंग पे बाहर ही रहते हैं और वो भी डाइट करते रहते हैं, ठीक है ना। घर में सिर्फ पापा हैं, पापा वो परहेज़ का खाते हैं, चलो अगर वो देव भैया भी खा लेते हैं तो इतना सारा, ये तो कहने का मतलब ये है कि जो अगर आप पूरी फैमिली भी खाओ ना, नीचे वाली फैमिली भी पूरी लोग खाओ तो भी ये कम से कम दो टाइम का तीन टाइम का होगा, इतना सारा। जबकि अब तो आप सेट पर भी नहीं भेज रहे। अरे हाँ, सेट से याद आया, आप सेट पर कुछ बनकर नहीं जा रहा क्या, मना कर दिया गया है क्या वहाँ से जजेस के द्वारा कि नहीं बहुत कुछ हो गया, या वो खा खा के आपके हाथ का पक चुके हैं। अब देखो पालक वाला मटन बना रही हैं ये, शलजम गोश्त तो सुना है हमने, हो सकता है पालक मटन भी बनता हो, क्योंकि भाई मैंने पर्सनली सिर्फ सिंगल पालक के साथ नहीं बनाया है, लेकिन इन्होंने बनाया है। और क्या इतनी सारी प्याज, बारह प्याज बता रही हैं, और वो भी फ्राइड बारह प्याज। उन्होंने इतनी पहले से उनको इतनी ज़्यादा कलर डार्क दिखाई दे रहा है, और अगर वो थोड़ी देर और इन्होंने भून ली थी तो, तो, तो लिटरली कड़वी हो गई होंगी। देखिए अगर आप प्याज कच्ची डालते हैं तो उससे मिठास हो जाता है मसाले में, लेकिन अगर आप तली हुई प्याज डालें तो उसमें एक जो हल्का सा जो है छोड़ देना चाहिए, यानी कि पूरी तरह से उसको पूरा रेड नहीं करना चाहिए, हल्का सा कसर छोड़ देनी चाहिए। क्योंकि जब आप उनको वापस से डाल के भूनते हैं, जैसे इन्होंने तेल में डाला था और फिर फटाफट से गोश्त डालने से पहले क्या कहती हैं, जल्दी जल्दी हम डाले थे इससे पहले कि हमारी प्याज जल जाए। मैडम वो जल ही गई थी और वो लिटरली कड़वा हो गया होगा। देखिए पालक में एक अलग से कड़वापन तीखापन सा होता है। फिर आपने प्याज भी दुनिया भर की डाल दी और वो भी ज़्यादा तली हुई डाल दी, तो भाई अल्लाह ही मालिक है, पालक मटन का क्या ही टेस्ट आया होगा। अच्छा, एक चीज़ और नोटिस की हमने, कहती हैं मेरा पालक मटन बन गया है तो मैंने एक बाउल भर के अम्मी के यहाँ भिजवा दिया। जब तक मैडम ने ये बनाया था तब तक तो डब्बा वहीं थी, और जब डब्बा वहीं थी और ये भी पता है कि डब्बा अपना खाना ऊपर बनाती है और वो अलग रहती है, तो भाई उन्होंने एक बाउल भर कर डब्बा के घर क्यों नहीं भिजवाया, ये बात मुझे समझ में नहीं आई। क्या वो अम्मी वाले में ही शामिल कर दिया कि वो वहीं खा लेगी, जबकि उनको तो पता है कि डब्बा तो अपना खाना अलग बनाती है। वो अलग बात है कि कभी कभी वो जो है आलस में बनाती नहीं है, आलसी, वो अम्मी के यहाँ ही खा लेती है, लेकिन नॉर्मली तो वो कंटेंट शूट करने के लिए बनाती ही है ना। इतना सारा ऑयल, इतना सारी तली हुई प्याज, फिर बाद में उसमें से क्रीम भी डाल के, तो भाई वो कितना मच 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 कैलोरी वाला हो गया, जबकि calorie high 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 calorie होती है मटन में, क्योंकि रेड मीट में जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। और अगर किसी पेशेंट को, जैसे इनके पापा हैं, वो उनको उनको तो वो बिल्कुल भी डॉक्टर अलाउड नहीं करेंगे। तो भाई पता नहीं है, खुद को क्रेविंग होती रहती है तो खुद के लिए ही बनाती रहती हैं। तो ये था मैडम का एक जो है नई रेसिपी लेकर आई थी, क्योंकि इनको शूट करना था, इनको प्रमोशन करना था, तो जब इनके प्रमोशन आते हैं तभी इनके व्लॉग भी आते हैं, अदरवाइज़ जब तक प्रमोशन नहीं आते तो क्यों ही मैडम मेहनत करेंगी, मेहनत तो करना नहीं है ना। तो भाई हमारा एक रिएक्शन था, video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ नई video में, टिल then bye bye.